यह इंडिया गठबंधन में हो क्या रहा है, माने चल क्या रहा है? इंडिया गठबंधन में विपक्ष अगर मजबूती नहीं दिखाएगा तो भारत का जो लोकतंत्र है वह कमजोर हो जाएगा और यह बात की चिंता एज ए आम नागरिक मुझे बहुत ज़्यादा है। लेकिन mahagathbandhan की जो तस्वीर एक के बाद एक निकल के सामने आ रही है, बड़ा टेंशन क्रिएट कर रहा है। मैंने पहले नीतीश कुमार एनडीए में शामिल हो गए और अब पता चल रहा है कि ममता दीदी भी मुंह फुला के बैठी हुई हैं। तो ऐसे काम कैसे चलेगा? क्या आपको नहीं लगता कि congress को और जो विपक्षी दलों की अन्य पार्टियां हैं उनको थोड़ा सब्र और दिमाग से काम लेना चाहिए? सब लोग बस इसी बात में लगे रहेंगे, हम आगे हम आगे, तो गठबंधन का मामला आगे कैसे बढ़ेगा? और यदि नहीं बढ़ेगा तो यह जो इंडिया गठबंधन के सहारे भाजपा के हार का इतना बड़ा जिम्मेदारी लेके चला जा रहा है, पूरा कैसे कर पाइएगा? खैर, सीरियस होके पूरे मामले पर नजर डाल लेते हैं। दरअसल लोकसभा चुनाव से पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री यानी ममता दीदी mamtabanrjee ने शुक्रवार को मुर्शिदाबाद में जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि मुझे समझ नहीं आता कि congress पार्टी को इतना अहंकार किस बात का है। मुझे नहीं लगता कि वो 300 में से 40 सीट भी जीत पाएगी। ममता ने आगे कहा कि congress पार्टी पहले जहां-जहां जीतती थी अब वहां भी हारती जा रही है। अगर उसमें हिम्मत है तो बनारस और प्रयागराज में भाजपा को हरा कर दिखाए। सीएम ममता का कहना है कि congress की भारत जोड़ो न्याय यात्रा बंगाल आई थी, लेकिन मुझे बताया तक नहीं गया। हम इंडिया गठबंधन में हैं, लेकिन उसके बावजूद मुझे इसकी जानकारी नहीं दी गई। मुझे प्रशासन से इसके बारे में पता चला। ममता ने राहुल का नाम लिए बिना कहा कि आजकल फोटोशूट का नया चलन देखने में मिल रहा है। जो लोग कभी चाय के स्टॉल पर नहीं गए, अब वे बीड़ी कामगारों के साथ बैठकर फोटो खिंचवा रहे हैं। दरअसल भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान rahulgandhi पश्चिम बंगाल में बीड़ी मजदूरों से मिले थे। ममता ने यह बयान तब दिया है जब rahulgandhi की भारत जोड़ो यात्रा बंगाल से निकली है। हाल ही में राहुल से पत्रकारों ने mamtabanrjee को लेकर सवाल पूछा था। इस पर rahulgandhi ने कहा था कि न तो हमने इंडिया गठबंधन छोड़ा है और न ही mamtabanrjee ने। हमारे बीच सीट शेयरिंग को लेकर चर्चा हो रही है, जल्द ही इसका समाधान निकल जाएगा। ममता ने 24 जनवरी को लोकसभा चुनाव अकेले लड़ने की घोषणा की थी। उन्होंने कहा था कि पश्चिम बंगाल में सीट शेयरिंग को लेकर congress ने मेरा प्रस्ताव ठुकरा दिया है, हम बंगाल में अकेले चुनाव लड़ेंगे। दरअसल congress के लोकसभा चुनाव के लिए बंगाल में 10 से 12 सीटों की मांग कर रही है, जबकि टीएमसी केवल 2 सीटें देने पर अड़ी है। यह वे सीटें हैं जिन्हें congress ने साल 2019 के लोकसभा चुनाव में जीता था। congress के अलावा बंगाल में लेफ्ट पार्टियां भी हैं जो 28 दलों वाले विपक्षी गठबंधन इंडिया का हिस्सा है। ममता ने बुधवार को हावड़ा में मीडिया से कहा कि मेरी congress से कोई चर्चा नहीं हुई है। मैंने हमेशा कहा है कि बंगाल में हम अकेले लड़ेंगे। मुझे इस बात की बिल्कुल चिंता नहीं है कि देश में क्या होगा, लेकिन हम सेकुलर पार्टी हैं और बंगाल में हम अकेले भाजपा को हराएंगे। मैं अब भी इंडिया का हिस्सा हूं। congress के जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने ममता के फैसले पर कहा था, mamtabanrjee ने कहा था कि हम भाजपा को हराना चाहते हैं और हम इसके लिए कुछ भी करेंगे। rahulgandhi भी साफ कर चुके हैं कि mamtabanrjee गठबंधन के मजबूत स्तंभ हैं, उनके बिना गठबंधन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। इंडिया बंगाल में मिलकर चुनाव लड़ेगी। जयराम रमेश ने भारत जोड़ो न्याय यात्रा में टीएमसी को निमंत्रण नहीं मिलने की बात पर कहा, congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे कई बार कह चुके हैं कि गठबंधन की सभी पार्टियां भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होने के लिए आमंत्रित हैं। congress पार्टी यात्रा में ममता जी का स्वागत करेगी। तो भाजपा बोली कि ममता का यह फैसला इंडिया के अंत की सूचना। ममता के अकेले चुनाव लड़ने के फैसले पर भाजपा आईटी सेल के प्रमुख और बंगाल भाजपा के सह प्रभारी अमित मालवीय ने कहा कि mamtabanrjee का ये फैसला उनकी हड़बड़ाहट दिखा रही है। वे अपना राजनीतिक मैदान बचा नहीं पा रही हैं, इसलिए वे सभी सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती हैं ताकि चुनाव के बाद भी प्रासंगिक बनी रहे। वे विपक्षी गठबंधन का चेहरा बनना चाहती थी, लेकिन किसी ने उनका नाम नहीं सुझाया। राष्ट्रीय चेहरा बनने के लिए उन्होंने दिल्ली के कितने चक्कर लगाए, पर वे सब किसी काम नहीं आए। अब rahulgandhi की यात्रा बंगाल पहुंचने के पहले ममता का यह फैसला इंडिया के अंत की सूचना है। खैर, भाजपा को मौका मिल गया है तो भाजपा तो ताना मारेगी, लेकिन ये सब कुछ जो हो रहा है, अब अगर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी से इंडिया का गठबंधन न हो, यदि जहां जहां पे जो क्षेत्रीय दल हैं वहां वहां पे उस हिसाब से लोगों का गठबंधन न हो, अलग अलग पार्टियां से जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं, तो इंडिया गठबंधन रह कहां जाएगा? और यदि ऐसा नहीं होता है तो फिर मामला फिर से ठंडे बस्ते में चला जाएगा। और जो मौका मिलता रहा है भारतीय जनता पार्टी को क्लीन स्वीप करने का, मौका एक बार फिर से मिल जाएगा। अब मुझे इंडिविजुअली जो समस्या इस बात से हो रही है वो ये कि यदि mahagathbandhan मजबूत नहीं रहेगा तो हमारा वो विपक्ष मजबूत नहीं रहेगा, और अगर हमारा विपक्ष मजबूत नहीं रहेगा तो लोकतंत्र मजबूत नहीं रहेगा। फिर भाजपा अपने हिसाब से चीज़ों को करेगी। मेरा ऐसा मानना है कि एक अच्छे लोकतंत्र के लिए, एक सच्चे लोकतंत्र के लिए, चाहे जो भी पार्टी विपक्ष में हो, जो भी हारती है वो हारे, लेकिन कम से कम लड़ाई तो मजबूती से लड़े, कम से कम क्लीन स्वीप तो ना हो।
पता चला कि एक टीम जो है 400 रन मार, मार देता है 50 ओवर में और एक टीम जो है 50 ओवर में 100 रन नहीं बना पाता है, तो मामला फिर थोड़ा सा दिक्कत वाला हो जाता है। खैर, एक मजबूत लोकतंत्र की मैं दुहाई दे रहा था, इसलिए मैंने ये बातें अपनी, अपने विचार रखे। लेकिन इस मामले में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। जय हिंद।